नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top और मैं हूं आपके साथ रत्नेश पांडे। देश भर में बाल विवाह रोकने के लिए एक बड़ा अभियान चलाया जा रहा है। कई जगहों पे कई राज्य सरकारों ने बाल विवाह रोकने के लिए अभियान चलाए। जागरूकता अभियान में या तो नुक्कड़ नाटक किया जाता है या फिर समाचार के माध्यम से या फिर डिजिटलाइजेशन के तरीके से, डिजिटल तरीके से बाल विवाह रोकने के लिए प्रावधान जो है वो किया गया है। लेकिन इस वक्त की जो बड़ी खबर और बड़ी जानकारी ये है कि असम में वहाँ के मुख्यमंत्री ने आदेश दे दिया है कि 18 साल से कम उम्र के लड़कियों से शादी करने वालों की गिरफ्तारी होगी। जी हाँ, ये असम से खबर आ रही है कि 18 साल से कम उम्र के लड़कियों से शादी करने वाले जो भी लोग होंगे उनकी गिरफ्तारी होगी, उनको सज़ा दिया जाएगा और 2006 में जो अधिनियम बने हैं उस अधिनियम के तहत उनके ऊपर में कार्रवाई होगी। आपको बताएं कि अभी-अभी जो मुख्यमंत्री हैं वहाँ के, उन्होंने ट्वीट करके भी इस बात की जानकारी दी है कि वहाँ पर लगभग 1800 से ज़्यादा लोगों की गिरफ्तारी की जाएगी और असम पुलिस इसके लिए एक स्पेशल टीम भी बना रही है और इसका जो रिसर्च होता है वो रिसर्च भी की रही, की जा रही है। बताएं आपको कि बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए असम सरकार ने अब कमर कस ली है और इसके खिलाफ लगातार कार्रवाई की जा रही है। गुरुवार को राज्य के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने ट्वीट करके बताया कि असम सरकार राज्य में बाल विवाह के खतरे को समाप्त करने के अपने संकल्प पर दृढ़ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि अब तक असम पुलिस ने राज्य भर में 4004 मामले दर्ज किए हैं और इस पर पुलिस कठोर कार्रवाई करेगी। उन्होंने कहा कि सभी मामलों में कार्रवाई 3 फरवरी से शुरू हो जाएगी। आरोपी को गिरफ्तार किया जाएगा, इसलिए सभी से सहयोग की अपील की है। मुख्यमंत्री ने पिछले महीने एक कार्यक्रम में कहा था कि यदि दुल्हन की उम्र 14 से 18 के बीच है तो बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के तहत मामले दर्ज किए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि शुक्रवार से ही इन मुकदमों पर जांच शुरू कर दी जाएगी। मुकदमों के संबंध में विस्तृत जांच रिपोर्ट तैयार की जाएगी। आरोपितों को सख्त सजा मिले, इस मुकदमे की जांच मजबूत हो ताकि भविष्य में कोई बाल विवाह कानून का उल्लंघन करने की सोच भी न सके। इन तमाम बातों से मुख्यमंत्री ने राज्य पुलिस महानिदेशक को भी अवगत करा दिया है। मुख्यमंत्री द्वारा इसके आदेश हासिल होते ही राज्य पुलिस महानिदेशालय भी सक्रिय हो गई ताकि निर्धारित समय सीमा के अंदर ही मुकदमा निपटारा जा चुके। असम राज्य में मौजूदा 15 जिलों के अलग-अलग थानों में 4004 मुकदमे दर्ज हुए हैं। इन सभी मुकदमों की विस्तृत जानकारी मुख्यमंत्री कार्यालय को भी भेजी जा चुकी है।
अब देखिए इस तरीके से जो आंकड़ा इनको प्राप्त हुआ है उसमें धुबरी जिले में ती, तीन सौ सत्तर हैं। सबसे कम मामले हैलाकांडी में दर्ज किए गए हैं। वहीं बोइंगांव गांव में कुल 123 है, कछार में 35 है, दरंग में 125 है, डिब्रूगढ़ में 75 है, गोलपारा में एक सौ सत्तावन, होजई में 255, कामरूप में 80, कोकराझार में 204, नया गांव में 113, मोरी गांव में 224 और तमिलपुर में 110 मामले दर्ज किए गए हैं। तो राज्य सरकार की ये एक अनोखी पहल है कि 18 साल से कम उम्र के लड़कियों से शादी करने वालों के ऊपर में बड़ी कार्रवाई की जा रही है और असम पुलिस जो है वो इसके लिए एक बड़ा मिशन के तहत वो एक अपना स्पेशल टीम जो है वो गठित किया है और इसी स्पेशल टीम के तहत गिरफ्तारी की जाएगी। एक अनोखी पहल है और बड़ी पहल है और आज से यानी आज तीन फरवरी है, तीन फरवरी से ये लागू हो चुका है और जो जानकारी है सबसे पहले फेज में 1800 से अधिक लोगों की गिरफ्तारी की जाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप जुड़े रहिए The Bihar Top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।